स्वागत है आप सभी का स्वराज एक्सप्रेस में, मैं हूं मुस्कान। राजकाल के रीति रिवाजों और परंपराओं का पालन करते हुए मां दुर्गा देवी को कुछबिहार के पारंपरिक देवबादी मंदिर में लगभग 500 वर्षों के लिए लाया गया था। कुछबिहार में वरदेवी पूजा का अनुष्ठान अन्य दुर्गा पूजाओं से बहुत ही अलग है और मां दुर्गा का अवतार भी अलग है। यहाँ की देवी लाल और भयानक है और अन्य दुर्गा मूर्तियों की तुलना में बहुत ही बड़ी है, करीबन 12 फीट ऊंची है।
पूजा की शुरुआत कूचबिहार के पारंपरिक दानगरी की मंदिर में लकड़ी की पूजा से होती है। फिर देवी की मूर्तियों को फूल और मिट्टी से बनाने का काम शुरू किया जाता है। देवी की आंखें महालय के दिन चित्रित की जाती हैं और पूजा के अगले दिन महालय से शुरू होती है। इस बार श्रद्धालु देवी को श्रद्धांजलि देने के लिए मंदिर के सामने खड़े नहीं हो पाएंगे, उन्हें दूर खड़े होकर ही श्रद्धांजलि देनी होगी। वरदेवी की पूजा के साथ साथ जिला प्रशासन का सरदर्द का काम भी श्रद्धालु की भीड़ है। इस पूजा की आठ और नौवें दिन पर हर साल मंदिर में भैंस और सैकड़ों बकरियों और कबूतरों की बलि दी जाती है। इसे देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। भक्तों की इस भावना को ध्यान में रखते हुए उच्च न्यायालय के निर्देश निर्देशनों का पालन करते हुए जिला प्रशासन के लिए पूजा को उचित तरीके से पूजा करना एक बड़ी चुनौती बन गई है।
এইবার দেবীবাড়িতে কি কি নতুন নিয়ম লাগু হচ্ছে করোনা ভাইরাসের জন্য?
করোনা ভাইরাসের জন্য এবার কিছু মানে নিয়মকানুন বাতিল হয়েছে আগের থেকে এবং পুজো এবং ভেটি নিবেদন এগুলো সবই হবে এবং পায়রা বলি, পাঠা বলি, মহিষ বলি, এগুলো সমস্ত কিছুই হবে, মানে সোশ্যাল ডিস্টেন্সটা মেনটেন্স করে।
তো এটা তো প্রায় পাঁচশো বছরের পুজো, এবার নিয়মের ক্ষেত্রেও তো মানে কিছু পরিবর্তন হয়েছে।
না পুজোর নিয়ম টিয়ম সবই একই থাকবে, শুধু ওই অঞ্জলিটা ফাইনাল বলতে পারছি না, এটা শুনিনি এখনও। এবং পাঠা বলি, ভেটি নিবেদন, আশীর্বাদটা বন্ধ থাকবে মনে হচ্ছে। এই আগে যা নিয়ম আছে সেই নিয়ম অনুসারেই পুজোটা হবে, মানে নিয়মের কোনো হেরফের হবে না।
আপনার নাম? আপনার নাম?
শিবকুমার চক্রবর্তী।